आप देखें डीबी भारती समाचार मैं हूँ आपके साथ वर्षा पर्माद अफगानिस्तान में तालिबान की कपचे के बाद बिखडे हालात में महाराज गंज जन्पस से रोजी रोटी की तलास में गया जंग भाहतु काबुल में फस गया परिजनमोदी सरकार से घर बापसी को लेकर कर रहे गुखा अफगानिस्तान में तालिबान के कपचे के बाद बिखड़ते हालात में महाराज गंज जन्पस से रोटी की तलास में गया जंग भाहतुर काबुल में फस गया है तालिबानी लड़ाकों के दुरूरता और असुरच्छा की आशंका से सहमा परिवार अपने घर के हुखिया की सरकार से सुरक्षित बापसी की गुखार लगा रहा है जन्पत के श्याम देवरबा ठाना छेत्र के श्याम देवरबा गाउन वासी जोंग भाहादूर पिछले पास सालों से अफगानिस्तान से काबुल में एक प्राइबेट कमपनी में रहकर खाना बनाने का काम करता था अपने घर का इकलोता कमाने वाला जोग बहादुर की छे बेटिया एबंपद्नी घर पर है अफगानिस्तान में हालात बिकरने के बासे लगातार हो अपनी परिवाद से संपर्क में है और घरवाप्ची की कोशिश में जुटा हुआ है उसकी पेटी मनीशा ने बताया कि मंगलवार की साम पांच बजे उसके पिता का फोन आया था और काफी ख़बराया हुआ था इसले पास दिनों से खाना भी नहीं खाया उसकी मांग है कि ठानमंत्री नरेंद मोदी और मुख्यमंत्री योगी आधित्यना अफगानिस्तान से सकुशल और सुरग से तुम्हारत लाने में मदब करें अच्छान में थे हैं वहां पर लड़ाई चुड़ी गई है को रहे हैं कि बेटा हम घर आएंगे ता हम कहें कि यू करें बहुत ज्यादे लड़ाई हो रही है यह पान दीन हो गया हम लोग खाने नहीं खाएं अच्छा कब फोन आया था उनका सड़ी पांच बजे कल आया था क्या कह रहे हैं बहुत घवराट हो रही है हम घर आना चाहते हैं अच्छा कब गय थे पापर वारे यहां से पांच साल हो गया अच्छा कल फून किया तो क्या बता रहे थे कि वहां जंग चुड़ी हुई है रिभाबले क्या चाहना है, हम जरी डूरी बहुत जादे हैं, भृदी जी है है कि सरकार मैंगे हैं, कि मोधी जी से क्या कना चाहते हैं, कि हमारी पापा खर भेदे़ा है, हम बहुत टेंसन मी हैं जनकारी मिली हैं हमसे इनसे बात भी यह जग बहादूर जी से और जन्ग बहादूर ने बताया कि यहाद जूद चिरा गई है ज्यादे दिक्कत हो रही है हम वाना चाहते हैं हम लोग रहे हैं सब भी नियुट भी है chore और जन्सें चाहते भी हैं Catholic विसजी उचए देखते रहे डीवी भारती समचार नजर हर खबर पर कर दो कर दो कर दो और गो